नमस्कार, आप देख रहे हैं 91 न्यूज़ 9 और मैं हूं साक्षी मेहता। फिर बिगड़ी अमित शाह की तबीयत। जी हां, रात दो बजे सांस लेने की दिक्कत के चलते अमित शाह को दिल्ली स्थित AIIMS अस्पताल में भर्ती कराया गया है। आपको बता दें कि 14 अगस्त शुक्रवार यानी कि पिछले सप्ताह ही अमित शाह ने अपने स्वस्थ होने की जानकारी अपने ट्वीट के जरिए खुद ही दी थी। केंद्रीय मंत्री अमित शाह को रात दो बजे दिल्ली स्थित AIIMS के ओल्ड प्राइवेट वार्ड में भर्ती किया गया है। उन्हें सांस से संबंधित परेशानी बताई जा रही है। इसी वजह से AIIMS निर्देशक डॉक्टर रणदीप गुलेरिया के नेतृत्व में उनका इलाज किया जा रहा है। कोरोना वायरस संक्रमण की चपेट में आने के चलते गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में भर्ती देश के गृहमंत्री अमित शाह पिछले सप्ताह ही चौदह अगस्त को संक्रमण से मुक्त हुए थे। उन्होंने स्वयं ही ट्वीट कर इसकी जानकारी भी दी थी। कोरोना वायरस संक्रमण को मात देने के बाद शुक्रवार को अपने स्वास्थ्य के बारे में अमित शाह ने ट्वीट कर बताया था कि आज शुक्रवार मेरी कोरोना टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव आई है। मैं ईश्वर का धन्यवाद करता हूं और इस समय जिन लोगों ने मेरे स्वास्थ्य लाभ के लिए शुभकामनाएं देकर मेरे और मेरे परिजनों को ढांढस बांधी, उन्हें सभी को भी हृदय से आभार व्यक्त करता हूं। साथ ही अमित शाह ने डॉक्टर्स और मेदांता के स्टाफ को भी आभार व्यक्त किया था। गौरतलब है कि गृहमंत्री अमित शाह कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे और उसके बाद उन्हें डॉक्टर्स की सलाह पर दो अगस्त को मेदांता अस्पताल में भर्ती कराया गया था। यहां पर भर्ती होने के दौरान भी अमित शाह पूरी तरह से सक्रिय रहे और लगातार फोन पर अधिकारियों को दिशा निर्देश देते रहे।